हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं हूं स्मिता और आज के वीडियो में मैं आपके साथ कोई रेसिपी, टिप्स एंड ट्रिक्स नहीं शेयर करने वाली हूं। जस्ट मैं आपके साथ शेयर कर रही हूं अपना morning routine, या आप कह सकते हैं एक न्यू morning routine जो कि अब नॉर्मल सा हो गया है, क्योंकि हस्बैंड ने ऑफिस नहीं जाना, बच्चों ने स्कूल नहीं जाना और बहुत ही रिलैक्स टाइप की मॉर्निंग होती है जिसमें हम अपने लिए काफ़ी सारा टाइम निकाल सकते हैं ताकि हम अपने को बूस्ट कर सकें, इम्यूनिटी अपनी स्ट्रॉन्ग कर सकें और बहुत सारी चीज़ें जो आजकल की सिचुएशन में हमें फ़ाइट करने के लिए बहुत ज़रूरी हैं। और ये सारी चीज़ें मैं आज आपके साथ क्यों शेयर कर रही हूँ, उसके पीछे भी एक रीज़न है जो मैं आगे आपके साथ वीडियो में शेयर करूँगी। तो मेरी मॉर्निंग शुरू हो गई है, बहुत जल्दी नहीं है, सिक्स फिफ्टीन हो रहे हैं। ये हल्की हल्की जो सूरज की किरणें गिर रही हैं ये बहुत ही ज़्यादा एनर्जी देती हैं। स्पेशली मॉर्निंग में आप अगर उठ जाते हैं तो काफ़ी अच्छा लगता है, आप अपना पूरा दिन प्लान कर सकते हैं इस टाइम पे। और आप बहुत जल्दी भी नहीं उठते हैं, अगर अपनी फैमिली से थोड़ा सा पहले उठते हैं तो ये टाइम आपका मी टाइम हो सकता है। इस टाइम अपनी हॉबी जो आपकी है, गार्डनिंग है, तो आप अपने पौधों को टाइम दे सकते हैं। कुछ और आपकी हॉबी है, योगा, मेडिटेशन, जो भी आप करना चाहें तो इस शांत से माहौल में आप आराम से कर सकते हैं। और आजकल जो ये सिचुएशन है कोविड की, इसने बहुत कुछ हमें सिखा दिया है, बहुत शांत रहना सिखा दिया है, क्योंकि पता है भाग दौड़ करने से कुछ नहीं होने वाला। हमें जो चीज़ें हमारे पास हैं उन्हीं को एक्सेप्ट करना है और उन्हीं में खुशी ढूंढनी है। तो यही सबसे बड़ी चीज़ जो मैंने कोविड के टाइम पे सीखी है और आपके साथ भी शेयर कर रही हूँ। इस पैंडमिक ने हम सभी को कुछ ना कुछ ज़रूर सिखाया है, किसी चीज़ की इम्पोर्टेंस करना सिखाया है, हेल्थ की, अपनी लाइफस्टाइल को चेंज करने के लिए। और साथ ही नेचर ने तो प्रूफ दिए हैं हमें कि हमारी नदियाँ साफ़ हो गई हैं, स्काई एकदम क्लीन है, पोल्यूशन बिल्कुल डाउन हो गया है। तो हम इन चीज़ों से समझ सकते हैं कि कहाँ पर हम गलतियाँ कर रहे थे और क्या हमें सीखना चाहिए। अगर हम इतना कंट्रोल अपने आप को कर सकते हैं इन छः सात महीनों में जो हमने किया है, तो हम आगे भी कर सकते हैं, क्योंकि अगर हम किसी चीज़ को ठान लें कि हमें करना है तो हम उसे कर सकते हैं, ऐसा मेरा मानना है। तो हमें अपनी हेल्थ का, अपने आसपास की हेल्थ का, सभी का ध्यान रखते हुए एक newnormal को अडॉप्ट करना है। तो आज यही इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ सिंपल तरीके से जो मैंने अडॉप्ट किया है और शायद आप सब में से भी काफ़ी लोग अडॉप्ट कर सकते हैं और अपनी हेल्थ, अपनी फैमिली की हेल्थ को अच्छा बना सकते हैं। इस वीडियो में कुछ भी ऐसा नहीं है जो मैं आपको सिखा रही हूँ या समझा रही हूँ, बल्कि इसमें वो सारी चीज़ें हैं जो मैंने इस बीच सीखी हैं और मैं जो सीख रही हूँ और सीखना चाहती हूँ वही चीज़ें मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। सबसे पहली चीज़ तो यहाँ पे मैं कन्फेस करना चाहूँगी कि मैं उन लोगों में से हूँ जो अपनी हेल्थ का बिल्कुल भी ध्यान नहीं रखते हैं, बट एक टाइम ऐसा ज़रूर आता है कि आपकी हेल्थ आपको बताती है कि मैं कितनी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हूँ।
तो हमें अपनी हेल्थ का बहुत ध्यान रखना चाहिए। तो पहला जो सबक मुझे मिला है वो यही है कि हेल्थ को हमेशा प्रायोरिटी पे रखना चाहिए। अगर आपकी हेल्थ सही है तभी आपकी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी आप बहुत अच्छे से निभा पाओगे। हेल्थ का ध्यान रखने के लिए हमें क्या करना है ये भी हमें पता है। हमें योगा करना चाहिए, हमें एक्सरसाइज करना चाहिए, हमें मेडिटेशन करना चाहिए। और आप मुझसे एग्री करेंगे, हम लोगों ने ये हज़ारों बार किया है, हज़ारों बार कोशिश की है कि हम कल से एक्सरसाइज करेंगे, हम मंडे से शुरू करेंगे, हम नेक्स्ट मंथ से शुरू करेंगे, हम अपने बर्थडे तक तो पक्का शुरू करेंगे। बट हमने शुरू किया लेकिन हम कभी भी उसे कंटिन्यू नहीं कर पाए क्योंकि हमें वो कभी प्रायोरिटी लगी ही नहीं। तो सेकंड जो प्रायोरिटी है वो है अपने लिए थोड़ा सा टाइम निकालना। आप चाहे योगा करें, आप शांति से बैठ जाएं, बस वो एक पंद्रह मिनट दस मिनट आप अपने लिए ज़रूर निकालें। इससे होगा क्या, एक कंटिन्यूटी बनेगी, आपको एक टाइम पता रहेगा कि आपको इस टाइम जस्ट अपने लिए एक जगह पे बैठना है। उसके बाद धीरे-धीरे जो प्रोसेस है वो खुद ब खुद होता चला जाएगा। ये मैंने खुद से एक्सपीरियंस किया है तो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। नेक्स्ट एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट जो रोल प्ले करता है हमारी हेल्थ में वो है पानी। सिंपल पानी या फिर गर्म पानी, जैसा आपको सूटेबल लगता है आप उस तरह से ले सकते हैं। मैं कभी भी गर्म पानी नहीं पी सकती थी, लेकिन थोड़ा-थोड़ा करके शुरू करना बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। चाहे आप उसे इन्फ्यूज़ करके पिएँ, लेमन डाल के, एप्पल साइडर विनेगर डाल के, सौंफ डाल के, या फिर कोई और भी इन्फ्यूज़ आप कर सकते हैं। बहुत तरीके की चीज़ें हैं, हर्ब्स हैं हमारे किचन में जिनको आप पानी के साथ इन्फ्यूज़ करके ले सकते हैं। बहुत बड़ा चेंज लाते हैं। कुछ भी नहीं डालना तो प्लेन हल्का सा गर्म पानी करके आप पी लें तो आपका डाइजेशन काफ़ी इम्प्रूव हो जाता है। दूसरी जो चीज़ मैंने अर्ली मॉर्निंग सबसे पहले लेना शुरू किया है, चाय मैं पहले भी नहीं पीती थी। अगर आप लोग चाय के शौकीन हैं तो प्लीज़ मॉर्निंग की चाय स्किप करके कोई भी हेल्दी ड्रिंक आप अपनी डाइट में इंक्लूड करें, चाहे वो कोई जूस हो, स्मूदी हो, कुछ भी हो सकता है जो आपको अच्छा लगे मॉर्निंग में पीना। बट एक फर्स्ट जो ड्रिंक है आपका बहुत ही हेल्दी होना चाहिए ताकि आपके दिन को काफ़ी अच्छा बूस्ट मिले। मैं ग्रीन स्मूदी लेना प्रेफर करती हूँ मॉर्निंग में, तो मेरा सबसे पहला ड्रिंक हॉट वाटर के बाद ग्रीन स्मूदी ही होता है और जो काफ़ी चेंजेस लेके आया है। आगे मैं आपके साथ कभी डिटेल में अगर शेयर करने को मिला तो मैं आपके साथ फुल वीडियो उसके ऊपर शेयर करूँगी कि किस तरह से ग्रीन स्मूदी चेंज कर सकती है आपकी लाइफ को। एक चीज़ और मेंशन करना चाहूँगी, चाहे आप स्मूदी पी रहे हैं, जूस पी रहे हैं या अपना ब्रेकफास्ट ही कर रहे हैं, तो उसे बहुत ही रिलैक्स होके करें ताकि वो आपकी बॉडी पर पॉजिटिव असर दे। अगर आप बहुत भाग दौड़ में सारी चीज़ें करते हैं तो उसका कोई असर तो आपकी बॉडी पर आएगा नहीं, बल्कि उसके नेगेटिव इम्पैक्ट ज़रूर आपको दिखाई देंगे।
तो ब्रेकफास्ट का टाइम हो गया है। ब्रेकफास्ट में मैंने कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं किए हैं। नॉर्मली मैं जो चीज़ घर में बनती है वही खा लेती हूँ, लेकिन उसका पोर्शन मैंने ज़रूर कंट्रोल किया है कि मैं कितना पोर्शन लूँ। और ये हर एक को ध्यान रखना चाहिए क्योंकि खाने से इतना बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है कि आप क्या खाते हैं। आपके घर में रोज़ पराठे बनते हैं तो आपने बचपन से वही खाए होते हैं तो आप उसे आराम से डाइजेस्ट कर सकते हैं, उसमें कोई इश्यू नहीं है। लेकिन आप पोर्शन कंट्रोल ज़रूर रख, पोर्शन कंट्रोल से ये है कि आप कार्ब जो है वो कम करें, उसकी जगह रॉ वेजिटेबल्स, फ्रूट्स, सैलड को अपनी डाइट में इंक्लूड करें, जो कि आपको बहुत ही अच्छा बूस्ट देगा। आप अगर वेट लॉस करना चाहते हैं तो वो एक सेकेंडरी चीज़ आपके लिए रह जाएगी, क्योंकि जब आप इस तरह से कार्ब कम कर देते हैं और हेल्दी जो रॉ चीज़ें हैं, सात्विक फूड हम जिसे कह सकते हैं, कम ऑयल के साथ में और सिर्फ वेजिटेबल को सौटे करके या बॉईल करके अपनी एक मील में भी इस तरह से करते हैं तो बहुत सारी चीज़ें जो हमारी बॉडी में टॉक्सिन बन जाती हैं वो उनका रेशो कम हो जाता है। इस वजह से आप वेट लॉस तो करेंगे ही, साथ ही आपको हेल्थ बेनिफिट भी काफ़ी सारे मिलेंगे। तो वो बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जी देता है और हमें और ज़्यादा मोटिवेट करता है ताकि हम अपनी वही डाइट फॉलो कर पाएँ आगे भी। क्योंकि हम लोग ज़्यादातर वेट लॉस के पीछे भागते हैं कि हमारा वेट इतना केजी कम हो जाए, उतना केजी कम हो जाए, लेकिन हमारी हेल्थ उसके चक्कर में बिगड़ जाती है कई बार, तो उसके नेगेटिव इम्पैक्ट आते हैं और फिर हम अपनी डाइट को या फिर एक्सरसाइज को कंटिन्यू नहीं कर पाते हैं। तो यहाँ पर ये जो चीज़ मैंने इतने लंबे टाइम पे सीखी है कि खाना कोई सा भी हो, जो भी आपके घर में बन रहा है, कि अगर आप कोई डाइट फॉलो करते हैं तो आप चार दिन से ज़्यादा उसे नहीं कर सकते, क्योंकि पाँचवें दिन कुछ ऐसा बन जाएगा घर में जिसे आपका मन करेगा कि आप उसे खाएं। तो आप रेगुलर बेसिस पे जो आपके घर में बनता है आप उसे खाएं, बस एक पोर्शन कंट्रोल ज़रूर रखें, उसके साथ कुछ हेल्दी ज़रूर इंक्लूड करें। जैसे ब्रेकफास्ट है तो आप कोई भी सीजनल फ्रूट उसके साथ हाफ पोर्शन फ्रूट ले लें, हाफ पोर्शन अपना ब्रेकफास्ट ले लें। उसी तरह से आप लंच में भी कर सकते हैं। तो ये बहुत बड़ा चेंज आपकी लाइफ में लेकर आएगा और इस तरह का कोई भी एक्सक्यूज़ नहीं रहेगा कि मैं अपने लिए कुछ अलग नहीं बना सकती या अपने लिए कुछ अलग करने का टाइम नहीं होता। ये सारे एक्सक्यूज़ेस आपके नहीं रहेंगे। फूड एंड एक्सरसाइज का जितना इम्पोर्टेंट रोल हमारी हेल्थ पे है, उससे कई ज़्यादा रोल प्ले करता है हमारी मेंटल हेल्थ। मेंटल हेल्थ तभी अच्छी रहेगी जब हम कम स्ट्रेस लेंगे, हम अपने काम को आराम से कर पाएंगे। घर के ही काम ले लीजिए, अगर आप घर के कामों में स्ट्रेस लेते हैं तो वो आपकी हेल्थ बिगाड़ सकते हैं। ऐसे केस में आप अपनी फैमिली की हेल्प ले सकते हैं, क्योंकि फैमिली तभी है जब वो आपकी हेल्प करें। तो आप अपनी प्रॉब्लम्स अपनी फैमिली के साथ शेयर करें, उनकी हेल्प लें और मिल बांट कर काम करने से काम इजी हो जाता है। इस तरह से फैमिली का सपोर्ट रहता है तो हमारी मेंटल हेल्थ काफ़ी अच्छी रहती है।
काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो लॉन्ग टर्म पे हमारी हेल्थ को कहीं ना कहीं अफेक्ट कर रही होती हैं, हमारे इन्वायरमेंट को अफेक्ट कर रही होती हैं, जैसे कि हमारे क्लीनिंग प्रोडक्ट। इनमें इतने ज़्यादा केमिकल होते हैं कि वो कहीं ना कहीं हमारी हेल्थ को अफेक्ट करते हैं। तो यही राइट टाइम है कि आप कुछ ऐसे प्रोडक्ट सर्च करें जो ऑर्गेनिक हों, आपकी हेल्थ को हार्म ना करें और हमारे इन्वायरमेंट के लिए भी सेफ़ हों। मेरे पास कुछ ये प्रोडक्ट Pure Cult की तरफ से रिव्यू के लिए आए थे और मैंने काफ़ी टाइम से यूज़ कर रही हूँ और फिर मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। Pure Cult की जो ये क्लीनिंग रेंज है ये केमिकल फ्री है, इसमें कोई भी sulphate, chlorine, bleach, alcohol use नहीं है। साथ ही कोई एडेड कलर और फ्रेगरेंस भी यूज़ नहीं की गई है। नेचुरल इंग्रेडिएंट है और नेचुरल ही इसकी फ्रेगरेंस है जो यूज़ करने से फील होती है। तो यहाँ पर मैं डिश लिक्विड इसका यूज़ कर रही हूँ जो सिट्रस फ्लेवर में है। इसके बेजल मिंट फ्लेवर में भी डिश लिक्विड आते हैं। ये बाकी के डिश लिक्विड से इस तरह से डिफरेंस है जो नॉर्मल मैंने ऑब्ज़र्व किया। यहाँ पर जब आप डिश लिक्विड को यूज़ करते हैं तो ज़रा से पानी के साथ जब आप उसे घोलते हैं बहुत सारा झाग बनता है जो कि अच्छा नहीं होता है हेल्थ के लिए। वो हमारी मदर अर्थ को तो हार्म करता ही है, साथ ही कुछ पोर्शन जो हमारे स्टमक में चला जाता है वो हमारी हेल्थ को भी डैमेज करता है। यहाँ पर ये सोप बहुत ज़्यादा क्रिएट नहीं करता है, पर जो यूटेंसिल हैं वो बहुत ही अच्छे से क्लीन होते हैं, तो हमारा पर्पस सॉल्व होता है, वो भी ऑर्गेनिक इंग्रेडिएंट के साथ में। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो ये प्रोडक्ट चेकआउट कर सकते हैं, मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। लॉन्ड्री और हाउस होल्ड क्लीनिंग के बिना morning routine कंप्लीट नहीं होता है, तो इन सारी एक्टिविटीज़ को भी आप पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। आप इनके लिए डेज़ रख सकते हैं या फिर अपनी फैमिली मेम्बर की हेल्प ले सकते हैं। काफ़ी कन्वीनियंट रहता है जब आप किसी एक एरिया को एक दिन के लिए सेट कर दें, वहाँ पर आप चाहे उसकी बेडशीट चेंज कर रहे हैं या उस एरिया को डीप क्लीन आपको करना है तो काफ़ी ईजी हो जाता है। लॉन्ड्री एक ऐसा काम है जो कोई भी फैमिली मेम्बर आराम से कर सकता है, क्योंकि आजकल मशीनें इतनी एडवांस हो चुकी हैं कि उसमें हमें कुछ भी ऐसा नहीं करना है जो कि कोई भी मेंबर घर का नहीं कर सकता है। बट आप अगर इस तरह से किसी को भी ये ड्यूटी सौंपते हैं तो उसके लिए तो वो फ़न होगा ही, आपके लिए काफ़ी इजी हो जाएगा। साथ ही बच्चों को इस तरह की एक्टिविटी में ज़रूर इन्वॉल्व, क्योंकि कोई भी काम करने से ही उस काम की इम्पोर्टेंस पता चलती है, तो बच्चों को आप ज़रूर इन्वॉल्व करें घर के इन छोटे-छोटे कामों में। तो इस तरह से थे ये कुछ छोटे-छोटे स्टेप जो लाइफ में काफ़ी बड़ा चेंज ला सकते हैं, हमारी ओवरऑल हेल्थ को इम्प्रूव कर सकते हैं। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो गया है, बट अगर आपको ये पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर करें ताकि मुझे पता चले कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। मैं मिलती हूँ आपसे किसी और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye, thank you, thanks for watching, have a nice day.